नमस्कार आप देख रहे हैं दिवेहिमाचल टीवी मैं हूँ आपके साथ हिवंचिता शर्मा प्रदेश भर की सब ही एहम खबरों पर नज़र डालेंगे आज की न्यूस बुलिटिन में शुरुआत करेंगे मेंन हेडलाइन्स के साथ सर्या फैक्टरी की लापरवाही मज़ूरों पर पड़ी भारी भट्टी में धमाका होने से आठ मज़ूर जुल से मिड़े मेल योजना को केंद्र ने जारी की पहली किस्त प्रदेश के स्कूलों को मिलेंगे 51.6 एक करोड मन की बात कारिक्रम में दो बार हिमाजशल का जिक्र देश के लिए मिसाल बनी परागपूर की गगोट पंशायत मकान मालिक को केक में खिला दिया नशीला पडार्थ चोरी कर फरार हुए कि रायदार परिवार की अस्पिताल में खुली आँख 45 अभियर्थियों ने दी इंस्पेक्टर लीगल मेट्रोलोजी की लिखित परीक्षा 920 अभियर्थियों को जारी हुए थे कॉल लेटर पवित्र डल में डुपके लगाने के लिए देश विदेश से पहुँच रहे श्रद धालू भक्ती रस में डूबा भरमौर प्रदेश के साथ जिलों में कल भारी बारिश का अलर्ट पहली सितंबर से धीमा पड़ेगा बॉन्सून और अब समाच्वार विस्तार से बिलासपुर की एक सरिया फैक्टरी की लापर वाही मजदूरों पर भारी पड़ी है यहां रविवार सुभा हुए एक दर्णाख हाथसे में आठ मजदूर जुलस गए है हाथसा एक सरिया फैक्टरी में भटी में ब्लास्ट होने से पेश आया है बताया जा रहा है कि कंपनी ने मजदूरों को सेफटी किट नहीं दी थी ब्लास्ट से जुलसे आठ में से छे मजदूरों की हालत गंभीर है और इसे देखते हुए उन्हें पीजी आई रेफर कर दिया गया है वहीं सीम ने भी घटना पर शोग जताया है विस्तार से देखें ये खबर हिमाचल प्रदेश की बिलासपुर जिले में एक सरिया फैक्टरी में शनिवार देर राद जोरदार ब्लास्ट हो गया ब्लास्ट से आठ मजदूर जुलस गए सभी को अस्पिताल में भरती करवाया गया है सीम जैराम ठाकुर ने हाथ से पर चिंता जताई है जानकारी के अनुसार गवाल थाई सित सरिया फैक्टरी में राद करीब दो बचकुर पच्वास मिनट पर अचानक भटी में जोरदार धमाका हुआ भटी में ज्यादा स्टीम बनने के कारण ये ब्लास्ट हुआ इसकी चपेट में आने से आठ मजदूर जुलस गए चैग हायलों को पीजू आई रेफर किया गया है और दो का उना अस्पताल में इलाग चल रहा है आरोप है कि हाथसा फैक्टरी प्रबंधन की लापरवाही के कारण हुआ है फैक्टरी ने इन्हें सेफटी किट नहीं दी थी पुलिस ने जुलसे मजदूर दीब कुमार पुत्रवीर सिंग निवासी गाउं बीपर जुला सोलन ने शिकायत दर्ज करवाई है थाना कोट कहलूर में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और जाँच शुरू कर दी है स्टील कंपनी में ग्यास रिसाब हाथसे का गारण बताया जा रहा है S.H.O. गौरव भारदवाज ने मामले की पुश्ची की है बॉटम से मैंट रशाउट हुआ जिसके वजह से यह हाथसा हुआ जिसमें हमारे आठ वर्कर्स जो हैं वह इंज्यू हुए है तीन को माईरे माईर इंज्री इस थी उनको आमने उनना हॉस्पिटल शिवल हॉस्पिटल में फस्टेट के लिए भेजा तो सारे होखे होने के बाद बादी जो छे लोग को रहसर कर दिया गया प्रदेश के स्कोरों को 51 करोड 61 लाग की राशी मिलेगी अब शिक्षकों को करमचारियों को आर्थिक तंगी नहीं झेलनी होगी केंद्र की प्रदानमंत्री पोशन अभ्यान के तहत प्रदेश के स्कोरों को 51 करोड 61 लाग की राशी जारी हो चुकी है रहत की बात ये है कि अप्रेल महा से जिन स्कोरों में बजट ना मिलने के चलते दिक्कत आ रही थी वहाँ पर अब शिक्षकों और करमचारियों को आर्थिक तंगी नहीं झेलनी पड़ेगी मिड़े मील के लिए खादे समगरी खरीदने के अलावा मिड़े मील वरकरों के मांदे पर भी खर्च किया जाएगा निदेशाले ने सभी शिक्षा खंड अधिकारियों को ये राशी जारी कर दी है अगले सब्तहा तक ये राशी संबंधित स्कूलों के बैंक खातों में पहुंच जाएगी वहीं प्रस्ताव के तहट ताजे फल के साथ ताजी सबजियां देने की भी योजना है प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने मन की बात कारिकरम में दो बार हिमाशल का दिक्र किया है जो प्रदेश के लिए एक गौरफ का क्षण है मन की बात कारिकरम में परागपुर की गगोट पंचायत ने भी देश भर में पहचान बनाई है वहीं CM जोयराम ठाकुर ने भी मन की बात में प्रदेश का दिक्र होने की बात को प्रदेश के लिए बड़ी उपलब धी बताया है जाने क्या रहा है आज के कारिक्रम में खास प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने रवीवार सुभा मन की बात कारिक्रम के माध्यम से देश की जनता को संबोधित किया मन की बात में आज हिमाचल का भी जिक्र आया पीम ने जिलाकांगरा स्थित ब्लॉक परागपुर की गंगोट पंचायत का जिक्र किया जहां 15 अगस्त का समार हो पंचायत प्रदनीधियों द्वारा बहुत ही अनोखी धंक से मनाया गया था गगोट पंचायत ने जुगी जूपणी में जीवन यापन कर रहे मजदोरों के बच्चों को बतौर शीफ केस्ट बुलाया था इन बच्चों द्वारा गन्माने लोगों की तरह जंडा फहराने की रस्म अदा की गई थी जिसे पीम ने खूब सराहा इसके अरावा प्रधान मंतुरी ने के नौर के कलपा में बच्चों की और से किये गए हर घर तिरंगा कारिक्रम का जिक्र किया और स्पिती में मटर की खेती में ग्रामिनों की आपसी सही ओगी सामाजिक व्यवस्था को भी सराहा पीम ने हिमाज्चिर प्रधेश से मन की बाद केश रोता रमेश्य से मिले पत्र का जिक्र करते होई कहा की पहाड़ों के जीवन से बहुत कुछ स्इक सकते हैं पहाडों के जीवन शैली वस संस्कृती से पहला पार्ट तो यही मिलता है कि हम परिस्थित्यों के दबाव में ना आकर असानी से उन पर विजय भी प्राप्त कर सकते हैं और दूसरा हम कैसे स्थानिय संसाधनों से आत्मनिर्भर बन सकते हैं वही मुख्य मंतरी रईराम ठाकुर ने इसे हिमाचल के लिए गर्व की बात बताते हुए प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी का अभार जताया है सब के बीच हिमाचल परदेश की गंगोट पंचायत से एक बड़ा प्रेनादाई उधान भी देखने को मिला यहाँ पंचायत में स्वतंतरता दिवस के कारकम में प्रवासी मजदूरें के बच्चों को मुख्य अतिजी के रुप में शामिल किया गया साथियो अमरित पॉंटा में चोरी का एक अजीबो गरीब मामला सामने आया है यहाँ कुछ शातर की रायदार बनकर एक घर में रहने के लिए आये और दो दिन के बाद चोरी की वारदात को अंजाम दे दिया शातिरों ने पहले जन्म दिन की बात कहकर केक और कोल ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाकर मकान माली को और उसके परिवार के सदस्टियों को खिला दिया और फिर सबके बेहोश होने के बाद घर में चोरी की घटना को अंजाम दिया वहीं परिवार के सब ही नौ लोग अस्पताल में भरती है पुलिस्थाना पॉंचा साहिब के अंतरगत शहर के साथ सटे भूपपूर गाउं में एक परिवार के साथ दो संदिग्द किरायदारों द्वारा केकव कोल ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाकर चोरी का मामला प्रकाश में आया है जानकारी के अनुसार पीडित परिवार भूपपूर का रहने वाला है करीब तीन दिन पहले दो नए किरायदार इनके घर रहने के लिए आए उन नए किरायदारों ने शनिवार श्राम को अपने जनम दिन का बहाना बना कर परिवार के पांच सदस्तियों और चार अन्य किरायदारों को केक और कोल्ड ड्रिक में नशीरी दवा मिला कर खिला दी जिससे वे सभी बेहोश हो गए नए किरायदार रात को दर्वाजा तोड़ कर घर के अंदर से कीमती समान वा मुबाइल चुरा कर रफू चकर हो गए पॉंटा साहिब पुलिस मौके पर छान बीन कर रही है सभी पेड़ित नौ लोग सिविल अस्पताल पॉंटा साहिब में उपजारा धीन है प्रारंभिक चांत में पुलिस को कुछ साक्षी हास लगे हैं जिनका अवलोकन किया जा रहा है मौके पर वीर बहादूर उपमंडल पुलिस अधिकारी पॉंटा साहिब व अशोक चौहान थाना प्रभारी पॉंटा साहिब आवश्यक कानूनी कारवाई अमल में ला रहे हैं उपमंडल पुलिस अधिकारी ने बताया कि अपने मकार में किराइदार रखते समय अधार कार्ड उसकी गाड़ी के दस्तावेज वह किसके पास कारे करता है संबंधित कंपनी अथवा ठेकदार की दस्तावेज अपने पास रखें और उसकी एक कौपी थाना में उपलब्द करवाएं ताकि इस प्रकार की किसे भी अपरिय घटना से बच्राव हो सके किमाजर प्रदेश करम चारी चैनायूग हमीरपुर द्वारा रविवार को इंस्पेक्टर लेगल मेटरोलाजी की लिखित परिक्षा हमीरपुर जोन के तीन परिक्षा केंद्रों में आयूजित की गई हिमाजर प्रदेश करम चारी चैनायूग हमीरपुर द्वारा रविवार को इंस्पेक्टर लेगल मेटरोलाजी की लिखित परिक्षा हमीरपुर जोन के तीन परिक्षा केंद्रों में आयूजित की गई लिखित परिक्षा में 45 फीजदी अभियर्थियों ने भाग लिया जबकि 55 फीजदी अभियर्थी परिक्षा से अनुपस्थित पाई गई बता दें की इंस्पेक्टर लीगल मेटरोलाजी पोस्ट कोड 979 में तीन पदों को भरने के लिए 920 अभियर्थियों को कॉल लेटर जारी किये गए थे ये परिक्षा हमीरपुर जोन के तीन सेंटरों में सुभा 10 बजे से 12 बजे तक आयोजित की गई लिखित परिक्षा में 417 अभियर्थियों ने भाग लिया जबकी 503 अभियर्थी परिक्षा से अनुपस्थित पाई गए परिक्षा को लेकर अभियर्थियों में खासा उस्थाह देखने को मिला परीक्षा केंद्र में अभियर्थियों को लेकर पुक्ता प्रबंध किये गए थे अगर हमीरपुर जिरा मुख्यालिस थित राज के वरिष्ठ माधमिक पाच्छाला बाल हमीरपुर की बात करें तो यहां पर परीक्षा के लिए दो सेंटर बनाए गए थे दोनों सेंटरों में 480 अभियर्थियों को कॉल लेटर जारी किये गए थे इन में से 247 अभियर्थियों ने परीक्षा में भाग लिया जबकि 233 अभियर्थी परीक्षा से अनुपस्थित पाई गए जबकि शाम के सत्र में मार्किट सुपरवाइजर की लिखित परीक्षा भी हमीरपुर जोन में ही आयोचित की गई हिमाचल के मंदिरों के प्रती लोगों की अटूट आस्था है इसी कड़ी में राधा अश्टमी के शाही स्नान के दौरान पवित्र जल में आस्था की डूपकी लगाने के लिए देश ही नहीं विदेशों से भी श्रद्धालू एतिहासिक चौगान में पहुँचना शुरू हो गए है शिव भक्तों द्वारा कीर्तन का दौर जारी है जिससे शहर भी भक्ती के रस में डूप गया है राधा अश्टमी के शाहिसनान के दौरान पवित्र डल में आस्था की डूपकी लगाने के लिए पडोसी राज्य जमो कश्मीर के डूपडा जिला के भद्रवाह से शिव भक्तों की टोलियों ने एतिहासिक चौगान में देरा डाल दिया है शिव भक्तों द्वारा चौगान में भजन कीर्तन का दौर जारी रखने से शहर शिव भक्ती रस में डूप गया है भगवान खुले नास के प्रती गूड आस्था दो विदेशी महिलाओं को भरमा और खींच लाई है 84 स्थित शिव मंदिर में नतमस तक दोनों विदेशी रशियन है और मनी महेश परिक्रमा यात्रा करने के लिए यहाँ पहुंची है 84 परिसर में दिवेह मार्शल टीवी से रूबरू होते हुए रशियन महिला विश्व लक्षमी गिरी ने कहा कि वो भोले नात की नगरी भरमा और पहुंचकर बेहत खुश है लिए आरर'Mhram मौण मौरली ने चमारी खंटेशारी को के लिए तार्व गएणार को महाँ में दो Hayırनी चिहाँ परिक्रम को से बग्राइशी १। जैसरे महान सपक्ष्ट्वन दो हम कि यहाँ दो है और रृण वरलीर है परिया क्यूचकरिया दो रोशियां मैंक्य प्रदेश को अभी मौसम से राहत मिलने के कोई आसार नहीं है विभाग ने सोमवार को अलर्ट जारी कर चंबा, कांगरा, सोलन, सिर्मौर, मंडी, कुलू और शिमला जिरा में भारी बारिश की आर्शंका जताई है हिमाचल प्रदेश में बारिश का दोर अभी जारी रहेगा मौसम विभाग ने सोमवार को प्रदेश के साथ जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है ऐसे में इन जिलों के लिए सरकार वप्रशासन की और से एडवाईजरी जारी की गई है इसके बाद पहरे सितंबर तक हलकी बारिश होने के आसार है राज्यापदा प्रबंधन प्राधिकरन की और से जारी रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश में मौनसून के कारण होई दुरगहट नाओं में अब तक 278 लोगों की मौत हो चुकी है इसके अलावा 508 घायल और 9 लापता है वही प्रदेश भर में 1660 रहाईशी मकान, दुकान गौशालाएं वगहराट भी जमीं दोज होई है प्रदेश में अब तक मौनसून के दौरान 1732 करोड रुपए का नुकसान हो चुका है चलते चलते में नज़र डालेंगे आज की कुछ और मुख्य घटना उपर जवाली में सरकारी स्कूल के प्रदाना चौरे पर पोक्सो आक्ट के तहत मामला दर्ज नौवी कक्षा की चात्रा से दुशकर्म का आरोप परवानु शिमलाइन इच पांच पर क्याप्टन होटल के पास सेब से लजा ट्रक पलता एक की मौत एक गंभीर भायल पाउंटा में नशीरी दवाओं वद 672 ग्राम भुक्की के सास्थ तीन गिरफटार पुलिस ने दो अलग-अलग मामलों में पकड़े आरोपी देव भू में पहुंचे साउथ सूपरस्टार अजित प्रदेश के व्यंजनों सहित यहां के लोगों की जमकर की तारीफ दर्शुकों आज की न्यूस बुलिटिन में बस इतना ही बने रही दिवे हिमाचल टीवी के साथ